नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, हम आप सभी को एक बड़ी और महत्वपूर्ण राज की बात बताने वाले हैं। जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आपके जीवन में बस यही एक स्त्री बची है जो कि दोस्तों आपका भाग्य ही चमका देगी, आपका किस्मत ही बदल देगी। आपके जीवन में आने से आपको स्वर्ग जैसे सुख देने लगेगी, आपके घर में धन दौलत से ये सुंदर स्त्री भर देगी। जी हां दोस्तों, आपको करोड़ों के मालिक भी ये स्त्री बना सकती है। इतना इस स्त्री में खूबी है, भगवान का दिया हुआ वरदान है, जो कि दोस्तों यह स्त्री जिसके भी जीवन में, जिसके भी भाग्य में आ जाए तो दोस्तों उसकी किस्मत हीरे से भी तेज चमका सकती है, उसका किस्मत का रेखा ही बदल देगी। इतनी खूबी है इस स्त्री में। एक प्रकार से कहें तो दोस्तों यह स्त्री लक्ष्मी का रूप है, जो कि दोस्तों आपके घर में धन वर्षा करेगी। हम आप सभी को बता दें कि यह स्त्री आपके जीवन में आने से आप दिन दुगुनी और रात चौगुनी तरक्की करने लगेंगे। आपका वह सारे अटका हुआ काम बनने लगेगा जो कि दोस्तों आपके लिए सपना रह गया था। आपका वह एक एक कार्य छुट्टियों में बनने लगेगा, वह कामयाबी आप हासिल करने लगेंगे जो कि दोस्तों आपका भी सपने में भी नहीं सोचे होंगे। आपके गांव की, मोहल्ले की, आपकी जो भी जलने वाले दुश्मन हैं, वह सभी लोग आपको वह वह करेंगे। वह लोग सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि इतनी जल्दी, इतनी कम समय में इसने क्या तकरीब आजमाई, जो कि रातों रात करोड़ के मालिक बन गया। जी हां दोस्तों, और दोस्तों इतना ही नहीं दोस्तों, ये स्त्री आपको अपने दिल से पसंद भी करती है, आपको बेइम्तिहान प्यार भी करती है। आपके लिए यह स्त्री एक पल भी नहीं रह पाती है। जी हां दोस्तों, आपको चुप चुप करके भी यह स्त्री देखती है, आपकी राह देखती है। जी हां दोस्तों, यहां तक कि दोस्तों आपको पाने के लिए यह कई कस्में भी खा चुके हैं, जीने मरने का भी कस्में खा चुकी है। और दोस्तों आप इस बात से अभी तक अनजान हैं, इस स्त्री का अभी तक आप संकेत को नहीं समझ पाए हैं, इनका तड़प को आप अपने दिल में महसूस नहीं कर पाए हैं। दोस्तों ये स्त्री आपको अगर एक दो दिन नहीं देखती है तो दोस्तों इसका रातों का नींद उड़ जाता है, पागलों की तरह बेचैन हो जाते हैं, सिर्फ दोस्तों आपको एक बार देखने के लिए। जी हां दोस्तों, इतना प्यार आपसे यह स्त्री करती है। और दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह स्त्री आपका इस जन्म का साथी नहीं है, बल्कि दोस्तों यह स्त्री का रिश्ता आपसे जन्म और जन्मों का है। जी हां दोस्तों, जो कि दोस्तों इस जन्म में भी आपके साथ यह स्त्री का मिलन होगा। तो दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आप यदि अपना किस्मत आजमाने चाहते हैं, अपना भाग्य बदलना चाहते हैं, तो दोस्तों आप इन संकेतों को भूल कर भी नजरअंदाज मत करना, नहीं तो दोस्तों आप जिंदगी भर पछताओगे। जी हां दोस्तों।
तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हम आप सभी से एक महत्वपूर्ण बात करना चाहते हैं कि हम आप सभी के लिए अच्छे से जानकारी के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। बहुत छानबीन करने की बात आप सभी के लिए हम बहुत अच्छे अच्छे जानकारियां लेकर आते हैं, जो कि आप सभी के जीवन के लिए बहुत ही जरूरी होता है। और दोस्तों, इन सभी के लिए हम आपसे कुछ नहीं चाहते हैं, बस हम इतना चाहते कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे चैनल से जुड़ जाएं, जिनमें आपको एक रुपया भी नहीं लगेगा। बस इतना हमारा आप सभी से हाथ जोड़कर प्रार्थना है, निवेदन है, तो हमारा भावना को जरूर समझिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हर एक बात को समझने का प्रयास करें और जान लें कि वह कौन स्त्री है। कैसे पहचानेंगे आप उस स्त्री को और किस प्रकार वो महिला आपको सहयोग करेगी आपके जीवन को बदलने में और आपके भाग्य को बदलने में। जी हमें तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, ज्ञानवर्धक है, आपके लिए बहुत मेहनत से संपूर्ण जानकारी विस्तार के साथ तैयार की गई है, तो वीडियो पूरा देखें, अंत तक देखें और हर एक जानकारी को अच्छी तरह से समझने का प्रयास करें। दोस्तों, यदि आपने वीडियो पूरा नहीं देखा तो आप आधी अधूरी जानकारी लेकर जाएंगे और आप समझ नहीं पाएंगे कि आपके जीवन में कौन-कौन सी शुभ घड़ी आज कौन-कौन से बदलाव आकर चले जाएंगे और आप उनका लाभ भी नहीं ले पाएंगे। तो वीडियो देखना आपके लिए बहुत आवश्यक है। तो वीडियो प्रारंभ करने से पहले कमेंट में पूरे भक्तिभाव के साथ जय मां काली अवश्य लिखें और वीडियो को प्यारा सा एक लाइक भी अवश्य करें। जी हमें तो बहुत मेहनत से हमारी टीम के द्वारा आपके लिए ऐसे वीडियो तैयार किए जाते हैं जो पूर्ण रूप से ग्रह गोचर पर ज्योतिषी आकलन के आधार पर तैयार किए जाते हैं और बहुत अधिक ज्ञानवर्धक होते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि हर सफल इंसान के पीछे एक महिला का हाथ अवश्य होता है और आपकी सफलता के पीछे यह कौन महिला है, इसे जान ले। इस महिला के आपके जीवन में आने से सारी परेशानियों का अंत होने जा रहा है। आपके जीवन में चल रहे हर एक उतार चढ़ाव का अंत होने जा रहा है। जो भी दिक्कत है, जो भी परेशानियां आपके जीवन में चल रही हैं, आपके हर एक परेशानी का अंत होने जा रहा है। तो जान ले कि कौन स्त्री है। दोस्तों, हर एक कामयाब इंसान के पीछे किसी न किसी स्त्री का हाथ अवश्य होता है, चाहे वह उसकी मां हो, पत्नी हो या फिर उसकी आराध्य देवी हो, भाग्य देवी हो। आपके पीछे कौन सी महिला है जो आपकी हर एक समस्या का अंत करने जा रही है, आपके भाग्य के दरवाजे खोलने जा रही है। वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें। हर एक जानकारी विस्तार से बताई जा रही है। वीडियो में बताएं कि हर एक बात ज्योतिषीय आकलन के आधार पर तैयार की गई है। मित्रों, इस महिला के आपके जीवन में प्रवेश करते ही आपके जीवन की हर एक समस्या का अंत होने जा रहा है। मित्रों, यह समय आपके जीवन में बहुत बड़े बदलाव का समय है और आपके भाग्य के उदय का समय है।
इस समय आपको अपने कार्यों पर ध्यान देने की आवश्यकता है, मेहनत करने की आवश्यकता है। यदि आप अभी काम से जी चुराएँगे, थोड़ा सा भी आलस करेंगे तो आप बहुत बड़ी सफलताओं से, बहुत बड़ी लोगों से चूक जाएँगे। जी, हमें तो यह समय टक्कर मेहनत करने का समय है। इस समय आपको बिल्कुल भी आलस नहीं दिखाना है, किसी पर अंधविश्वास भी नहीं करना है। आँख बंद करके यदि आप किसी पर भरोसा करेंगे तो आपको धोखा ही मिलेगा। जी, हमें तो जब हमारा अच्छा समय आता है तो उसी समय बुरा समय भी साथ ही साथ चलता है और धोखे के रूप में आपको वह मिल सकता है, तो आपको सावधान रहना है, सतर्क रहना है। यह आपके लिए बहुत आवश्यक है। जागरूकता ही आपके लिए बचाव होगा। जी हां मित्रों, धन के निवेश के लिए आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। निवेश के लिए यह समय अच्छा नहीं है। यदि आप व्यापार को बढ़ाना चाहते हैं या किसी प्रकार का बड़ा निवेश करना चाहते हैं तो आपको कुछ समय इंतजार करना होगा। कुछ समय के बाद आप अपने कदम उठा सकते हैं कि हम मित्रों, नौकरी पेशा लोगों के लिए कार्यस्थल पर समय बहुत अच्छा बीतेगा। सहयोगियों से, सहकर्मियों से पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा और उच्च अधिकारियों से भी संबंध मजबूत होंगे। आपकी कार्यशैली से, आपकी मेहनत से आपके उच्च अधिकारी प्रभावित रहते हैं, जिसका लाभ आपको नजदीकी भविष्य में प्राप्त होने जा रहा है। आज आप अपने किसी लक्ष्य पर फोकस करने से सफलता हासिल करेंगे। इस समय ग्रह स्थिति आपको सहयोग कर रही है। घर के बड़े बुजुर्गों की सलाह आपके लिए वरदान साबित होगी। आज परिस्थितियों में सकारात्मक बदलाव आएगा और नए अवसर भी मिलेंगे। महिलाएँ अपना व्यक्तित्व निखारने में ध्यान देंगी। अगर वाहन खरीदने का विचार है तो दिन उत्तम है। आपको सावधानी कई मुश्किलों से बचाएगी। अपनी योजनाओं को गोपनीय तरीके से क्रियान्वित करते चलें। आपकी योजनाएँ और कार्य सफल रहेंगे। किसी घनिष्ठ मित्र का सहयोग आपके लिए सहायक रहेगा। अगर वाहन खरीदने की योजना है तो आज उत्तम समय है। आपको कोई भी निर्णय लेने और अपने किसी महत्वपूर्ण कार्य को पूरा करने में सफलता मिलेगी। हालाँकि आपकी सकारात्मक और संतुलित सोच द्वारा योजनाबद्ध तरीके से गतिविधियाँ होती जाएँगी। आपके संपर्कों से कोई प्रयास सफल होने वाला है। घर के रखरखाव की चीजों की खरीदारी में दिन व्यतीत होगा। विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई से संबंधित महत्वपूर्ण उपलब्धि मिलेगी। आज आपका कोई रुका हुआ कार्य संपन्न होने वाला है। घर के वरिष्ठ सदस्यों के स्नेह और आशीर्वाद से परिवार में सुखद और अनुशासित माहौल बना रहेगा। आर्थिक मामलों को मजबूत करने के लिए दिन शुभ है।
धार्मिक संस्थाओं की गतिविधियों में समय व्यतीत होगा। आज जिस काम में हाथ डालेंगे, वह काम सुचारू रूप से संपन्न हो जाएगा। कहीं फंसा हुआ पैसा या पेमेंट मिलने की संभावना है। विद्यार्थी वर्ग को अपने किसी प्रोजेक्ट में उचित सफलता मिलेगी और इससे भरपूर आत्मविश्वास भी बना रहेगा। इस समय भाग्योदय की स्थिति बनी हुई है। आप खुद को आत्मविश्वास और ऊर्जा से भरपूर महसूस करेंगे। दूर दराज रह रहे संबंधियों और मित्रों से संपर्क स्थापित करना फायदेमंद रहेगा। युवाओं को अपनी किसी योजना में सफलता मिलने वाली है। रुका हुआ आय का स्रोत पुनः शुरू होगा। आर्थिक स्थिति अनुकूल बनने से आत्मविश्वास में भी वृद्धि होगी। अनुभवी और वरिष्ठ लोगों के साथ समय व्यतीत करें। उनके अनुभवों और जानकारियों से आपको नई बातें सीखने को मिलेंगी। आज ग्रह गोचर आपके आत्मविश्वास और आत्मबल को और अधिक प्रबल कर रहा है। किसी खास कार्य के तहत आपको बेहतर लाभ भी मिलने वाला है। आध्यात्मिक गतिविधियों में भी कुछ समय व्यतीत करने से आत्मिक और मानसिक सुकून मिलेगा। घर के किसी सदस्य के वैवाहिक जीवन में परेशानी की वजह से मन व्यथित रहेगा। क्रोध और गुस्से की अपेक्षा धैर्य से परिस्थितियों को संभालने का प्रयास करें। निवेश संबंधी योजनाओं पर पैसा लगाने से पहले किसी अनुभवी से सलाह जरूर लें। कारोबार में व्यवस्था बनाने से परिस्थितियों अनुकूल हो जाएंगी और अधूरे कार्यों में गति आएगी। भूमि संपत्ति संबंधी कोई कार्य लाभदायक रहेगा। अजनबी लोगों पर भरोसा न करें। ऑफिस में सहयोगियों के साथ सामंजस्य रखें। अपने कार्यों को अच्छी तरह अंजाम दें। लेन देन के मामलों में लापरवाही करने से आपको नुकसान हो सकता है। जोखिम लेने से परहेज करें।
आलस को अपने ऊपर हावी ना होने दे, क्योंकि इसकी वजह से आपके कई महत्वपूर्ण कार्य रुक सकते हैं। व्यर्थ की गतिविधियों में खर्चे की अधिकता रहेगी। किसी को पैसा उधार ना दें, अन्यथा वापसी की उम्मीद नहीं है। समय अनुकूल है। अपने कार्यों को योजनाबद्ध तरीके से करते चलें। अपने अभीष्ट मित्रों व गुरुजनों के सानिध्य में भी बेहतरीन समय व्यतीत होगा। विद्यार्थियों तथा युवाओं के प्रतियोगिता तथा विभागीय परीक्षा संबंधी परिणाम उनके पक्ष में आ सकते हैं। व्यापार में विस्तार संबंधी जो योजनाएं आपने बनाई थीं, उन्हें फलीभूत करने का उचित समय है। व्यक्तिगत संपर्क आपके लिए लाभदायक रहेंगे। छोटी मोटी परेशानियां बनी रहेंगी, लेकिन आप समस्याओं का हल निकाल लेंगे। सामाजिक या राजनैतिक मामलों में दिलचस्पी बढ़ेगी। आपके किसी सराहनीय काम की वजह से आपकी योग्यता और काबिलियत की घर और समाज में प्रशंसा होगी। विद्यार्थी वर्ग को किसी प्रोजेक्ट के प्रति मेहनत के उचित परिणाम मिलेंगे। आलस को अपने ऊपर हावी ना होने दे, क्योंकि इसकी वजह से आपके कई महत्वपूर्ण कार्य रुक सकते हैं।
व्यर्थ की गतिविधियों में खर्चे की अधिकता रहेगी। किसी को पैसा उधार ना दें, अन्यथा वापसी की उम्मीद नहीं है। व्यापार में विस्तार संबंधी जो योजनाएँ आपने बनाई थीं, उन्हें फलीभूत करने का उचित समय है। व्यक्तिगत संपर्क आपके लिए लाभदायक रहेंगे। छोटी मोटी परेशानियाँ बनी रहेंगी, लेकिन आप समस्याओं का हल निकाल लेंगे। व्यवसायिक गतिविधियों में मन मुताबिक कार्य बन जाने से खुशी और सुकून रहेगा। स्टाफ तथा कर्मचारियों का भरपूर सहयोग मिलेगा। नौकरी पेशा व्यक्ति सावधान रहें, क्योंकि किसी प्रकार की इंक्वायरी होने के योग्य बन रहे हैं। आज कोई रुका हुआ व्यवसायिक कार्य पुनः शुरू हो सकता है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट संबंधी व्यवसाय के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ बनी हुई हैं, इसलिए पूरी तरह प्रयासरत रहे तथा उपलब्धियों को हाथ से निकलने ना दे। ऑफिस के किसी प्रोजेक्ट को पूरा करने में सफलता मिलेगी। व्यवसाय को लेकर बनाई योजनाओं को कार्य रूप देने का अनुकूल समय है। यहाँ योजनाएँ भविष्य में फायदेमंद रहेंगी। पार्टनरशिप संबंधी व्यवसाय में आज काम संबंधी नीतियों पर विचार विमर्श करने का उचित समय है। इस समय ग्रह स्थिति और भाग्य आपके लिए शुभ अवसर बना रहे हैं। किसी खास व्यक्ति से मुलाकात द्वारा आपको बेहतर अनुभव मिल सकते हैं, इसलिए उनकी बातों पर गौर करें। प्रॉपर्टी संबंधी खरीद फरोख्त के रुके हुए कार्य संपन्न होंगे। आपको बड़ी जिम्मेदारियाँ, पदोन्नति भी प्राप्त हो सकती है। प्रेमियों के लिए समय बहुत ही अच्छा है। इस समय धीमी जीवन में उन्हें बहुत आनंद प्राप्त होंगे। प्रेम की नई ऊंचाइयाँ प्राप्त होंगी, लेकिन उन्हें आपस में विश्वास बनाए रखना होगा। एक दूसरे पर पूर्ण भरोसा करना होगा। दाम्पत्य जीवन भी आपका बहुत सुंदर है। आपको एक दूसरे पर पूर्ण विश्वास रखना होगा। जीवन साथी के मन के भावों को समझते हुए उससे बर्ताव करना होगा। जीवन साथी से ही आपको सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त हो रही है, वही आपकी ऊर्जा का स्रोत है। तो मित्र वीडियो पूरा देखें और जान लें कि आपके भाग्य के दरवाजे खोल बाली भाई स्त्री कौन है, क्या वह आपकी प्रेमिका है, आपकी पत्नी है, या फिर आपकी मां है, या फिर आपकी भाभी देवी है। जी हां मित्रों, हम आपको संपूर्ण जानकारी पूरे विस्तार के साथ बताने जा रहे हैं। इस समय आपको स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। वही पुराना रोग और सकता है, आपको परेशान कर सकता है, या फिर मौसम से संबंधित छोटी मोटी परेशानियाँ भी आपको परेशान कर सकती हैं, आपके कार्यों में रुकावट डाल सकती है। इस समय मेहनत करने का समय है, आपको बीमार नहीं होना है, इसलिए स्वास्थ्य को लेकर आपको सतर्क रहना है। खान पान को लेकर भी थोड़ा ध्यान दें। आप खान पान के मामले में थोड़े से लापरवाह व्यक्ति हैं। आप खान पान में ध्यान नहीं देते हैं, जिसकी वजह से आपको पेट को लेकर थोड़ी सी समस्याएँ खड़ी हो जाती हैं। कभी कभार आप लापरवाही दिखाते हैं, जिसकी वजह से आपको स्वास्थ्य को लेकर समस्याएँ खड़ी होती रहती हैं।
आपको कसरत करना चाहिए और योग प्राणायाम और अध्यात्म में अपना मन लगाना चाहिए। इस समय आप मन में थोड़ी धार्मिकता का भी अनुभव करेंगे। किसी धार्मिक स्थल पर जाने का भी आपका मन बनेगा। आप किसी धार्मिक कार्यक्रम में भी भाग ले सकते हैं, आयोजन भी करवा सकते हैं। पारिवारिक दृष्टि से यह समय आपका बहुत अच्छा रहने वाला है, लेकिन आपके मन में किसी प्रकार का ही बहन है। आपको ऐसा लगता है जैसे कि आपके आसपास का माहौल थोड़ा सा नेगेटिव है। आपके जीवन में किसी प्रकार की कमी है। मन की इसी स्थिति की वजह से आप अपने जीवन का पूर्ण आनंद नहीं ले पा रहे हैं। इसी बहन की वजह से आप थोड़े से चिंतित और परेशान नजर आते हैं। मित्रों, जीवन को मेहनत करके सफल बनाना आवश्यक है, लेकिन साथ ही साथ जीवन को जीना भी बहुत आवश्यक है। इसके लिए हमें यह देखना होगा कि हमारे जीवन में हमारे पास क्या-क्या है, कौन-कौन सी ऐसी अच्छी बातें हैं, ऐसी चीजें ईश्वर ने हमें पहले से ही दे रखी है, बजाय इसके कि हम वह देखें जो हमारे पास नहीं है और जिसे हम हासिल करना चाहते हैं। यदि हम सकारात्मक होंगे तो हमें जीवन में जो हमें उपलब्धियां मिली हैं वह दिखाई देने लगेगी और जीवन अच्छा लगने लगेगा। जीवन में आनंद की कमी कभी होनी नहीं चाहिए, वरना जीवन पूर्ण रूप से नीरस और उदासीन हो जाता है। जी हां दोस्तों, जीवन में प्रेम और आनंद की अनुभूति हमेशा बनाए रखें। दोस्तों, अब हम आपको बताएंगे कि वह कौन है जो आपके भाग्य को अगले 24 घंटे में बदलने वाली है। आपका भाग्य परिवर्तन होने वाला है। तुम्हें तो हम आपको बता दें कि वह आपकी भाभी देवी है। वैसे तो हर स्त्री आपके लिए सहयोगी ही है, चाहे वह आपकी मां या फिर आपकी पत्नी या प्रेमिका हो, क्योंकि आप तीनों के मामले में थोड़े अधिक भाग्यशाली हैं। जो भी स्त्री आपके जीवन में है वह सच्चे मन से आपको सफल बनाना चाहती है, आपके लिए तन मन धन से मेहनत करती है, आपको सफलता की सीढ़ियां चढ़ते देखना चाहती है। लेकिन यह स्त्री आपकी भाग्य देवी है, यानी कि मां लक्ष्मी है। मां लक्ष्मी के लिए कमेंट में जय मां लक्ष्मी, जय श्री कृष्णा, राधे राधे पूरी श्रद्धा भाव के साथ, और वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। हम आपको बता दें कि आपको मां लक्ष्मी, मां काली की शरण में जाना है और मां काली के मंदिर में जाकर पूजा अर्चना अवश्य करना है, जिसका लाभ आपको तुरंत प्राप्त होगा। अगले 24 घंटे में आपके जीवन में ऐसे योग बनने लगेंगे, ऐसी स्थितियां बनने लगेंगी जिससे कि आपको बहुत अधिक लाभ होगा और आपकी सफलता के दरवाजे खुलने लगेंगी। मित्रों, आप हमारा यकीन कीजिए, ये कोई कोरी कल्पना नहीं है, ये पूर्ण रूप से ज्योतिषीय आकलन के आधार पर तय की गई बात है। हम आपको बता रहे हैं, आप हमारे कहने से एक बार मां काली के मंदिर में जाकर सच्चे मन से पूजा आराधना करते हैं और अपनी मनोकामना बताते हैं तो मात्र अगले 24 घंटे के अंदर अंदर आपकी इच्छा पूर्ण होना शुरू हो जाएगी।
जी हां दोस्तों, एक बार हमारी बात का भरोसा अवश्य करें और इसे एक बार ट्राई अवश्य करें और जो भी परिणाम आपको प्राप्त होते हैं उन्हें आप कमेंट करके बताएं। आज तक कोई भी भक्तों, कोई भी व्यक्ति मां काली के दरवाजे से निराश होकर नहीं लौटा है। आप भी नहीं लौटेंगे। तो मित्रों, वीडियो जल्दी आपको पसंद आया हो तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें। कमेंट में जय श्री कृष्णा राधे राधे लिखें। जिसके साथ हो मां काली, उसका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है। मिलते हैं अगले ध्यानवर्धक वीडियो में, तब तक के लिए।